हो शिव चरणों में ध्यान लगाए सोमवार ब्रत कथा सुनाए मोरे नात को करो प्रणा मतों सुनों लगाँ करे रा हो सोमवार के ब्रत जो करते इसी कथा को वो सब सुनते सोलाह करते जो सोमवार मोले नात करेंगे उतार हो इक अमरावती नावकनगरी बड़ी ही पावन बड़ी ही सुथरी जिसमे था एक शिव मंद्य पूजा करते सब आखर हो एक दिन भग तुम शंकर भोले माता गारा से ये बोले मृत्यू लोक में जाएंगे ब्रमन करके आएंगे हो मृत्यू लोक में जब वो आएंगे नगरी अमरा वती गई भाएंगे शिम बंदिर ने ही आकर लगे खेलने है चासर हो जो ही प्रारंभ खेल हुआ है भोले नाथ ने मां से कहा है कौन जीत राज जाएगा ये हमें बोल बताएगा हो तभी पुजारी महा है आया उससे ही है पूछना चाहा सच सच कहना पंबित जी आज जीत किसी की बोधीर होन के पुजारी ने ये बोला जो मन में था भीद वो खोला यहां तलक है मुश्वो ग्यान कोई ना बोले नाथ सवान हो चो सर की जो लगेगी वाजी उस में जीतेंगे भोले जी हो गया खेल प्रारंब है अभी तो ये शुब आरंब है हो चो सर बाजी लगे खेलने और पंबित है लगा देखने पंबित परीत है बात हुई पारवती मा जीत गई हो जो भी पुजारी नेवत लाया उल्टा नतीजा उसका आया जो जीत हो गई मा कौरा और पंबित को श्राप दिया हो तुमने दिया है जो नीथ्या भाशन हे पंबित तुम इसके कारण मोठी तुम हो जाओगे दर दर ठोकर खाओगे हो जैसा अगोरा माने कहा है उस पंडित को कोड़ हुआ है समरी इश्वर की माया थै ओधी हो करिकाया थै हो उसी मंदिर में कुछ अफसर आए पूजा करने एक दिल आए मोठी पुचारे को देखा किस कारण पूचा हो उस पंडित ने सब बत लाया गोरा मा को क्रुध था आया संचारी में हो गया पा गोरा माने दे दिया शाब हो सुनकर बोली है अफसर आए हम तुमको एक विधी बताए शाम से मिल जाएगी मुक्ती बोले नात की करो भती हो सो मवारे की ब्रत करो सो लहा मिट जाएगा शाप भी जो है कीन करना तुम जापन बोले नात होगी प्रसन हो ब्रत विधी और उद्यापन की पंडित को है सब बतला दी अक्सराओं ने जैसा कहा बंडित ने वैसा ही किया हो विधी पूरबक की ये सभी है और क्या उद्यापन भी है जोले नात हुए प्रसन विधी पंडित को दर्शन हो पंडित ने है शीष जुकाया रोग मोक्त हुई उसकी काया भोले नात मरदानी है बिनती उसकी वानी है हो भोले नात सी वर जो पाया कोड मोक्त हुई उसकी काया भोले नात ने की है कृपा रोग मोक्त वो पुजारी हुआ हो भोले पारवती फिर जो आए पंडित को है नीरोगी पाय पारवती मालगी रहने शाक दिया था तुहे अमने हो कौन सा तुमने याद ने किया है कोड दूर जो तेरा हुआ है पंडित ने सब बतलाया मा पौरा को समझाया हो आई थी आहा कुछ अपसराए वो ही मुझे को गई बताए सुनवार का प्रत किया माता निरोगी मैं तो हुआ हो परवती माता ने भी माना व्रत की महिमा को है जाना करी ब्रत सुलह सुमभार उन्यका सता होगा होगा हो एक बार भगवान कार्तिक है माता पितासी हो गई है रुष्ट अब खुद माता गौरा भी सुमभार प्रत करने लगी हो सुलह व्रत जो पूरे होए है तब करते के भी मान गए है माता से आपर पूछा तुमने क्या ऐसा माता किया हो अप से रूठे की मैं तो आया किन तो गया ना ध्यान हता आया एक पल के लिए तुम को मा मैं चाले क्यों भूला ना हो सिसी कहा है गोरा माने सोमवारे की ब्रत की मैंने मिरकार्टि प्रधी समझ गए उन्हों ने भी है ब्रत की हो विधिपुरे बक्त जो ब्रत को निभाया बिछड़ा हो आथा मीत्र वो पाया मीत्र को कहा कार्टित ने सोलह रत की है मेरे हो सोमवारे ब्रत की महिमा है तेरा मेरा मिलने हुआ है मीत्र भी लगा सोचने है ब्रत मुझे को भी करने है हो व्यों हकीक्षा मन में ले करे करने लगा ब्रत उनका मीत्र हल स्वरूप विदेश गया वही पे उसका हुआ भिवा हो वहां की राजा की कन्या है जिससे उसका ब्याह हुआ है स्वयंबर जब रचना की शर्त रखी है कुछ ऐसी हो स्वयंबर की जो शर्त बताए एक हधिनी वर माला लाए इसके गले पहराएगी मेरी गन्या पनाएगी हो हतिनी ने लेकर वर माला करतिक मीत्र की गले में डाला जो राजा की कन्या की बन गई है उसकी पत्री हो राजानी जब सुर्ग सिधा भारा राज पाट उसी मिल गया सारा राज लगाके ओकर ने इतनी शक्ती है रत में हो पूत्र की उसको हुई है कामना फिर से शुरू कर दियाव्रत करना सुला हगात समापन है तिर से किया उत्यापन है हो उत्यापन की रस्मनी भाए उसके पतनी वहना आये पतनी ने नहीं सात दिया राजा ने उसे त्याप दिया हो लगी भटक ने फिर वह बना बना एक दिखा रिशियों का आश्रम आश्रम दे रादी आई रिशियों ने वह समझाई हो तुमने पती का साथ दिया आना इसलिए यहां पड़ा है आना मूल का पश्या ताप करो सोमभार के ब्रत करो हो रिशियों ने जो समझाया है वह उसे बड़ा पच्छतावा है सुच लिया उसने मन में व्रत मुझे भी है कर ले हो व्रत जो उसने पूर किये है राजा लीनी को आ गए हूं रत करी का जो सुमभार बोली नात करी उधार प्रत जो समय उसा था जड़े कर लो बाख जड़ा है उस्ट एंग में प्रत जा एंग